हेलो ट्रेडर्स, कल के वीडियो में देखा था हमने निफ्टी के पंद्रह मिनट चार्ट में ये जो है पैटर्न क्लियर नहीं थी, लेकिन हम यहाँ पे जो है एक रिट्रेसमेंट एक्सपेक्ट कर रहे थे और मान रहे थे कि ये एक ए बी सी टाइप का करेक्शन हो सकता है और यहाँ पे जो है ए बी सी पूरा होने के बाद हमें डिक्लाइन देखने को मिल सकता है। निफ्टी ने ओपनिंग में ही यहाँ पे हाई लगाया फिफ्टीन थाउजेंड टू फिफ्टी के अराउंड और वहाँ से हमें शार्प डिक्लाइन देखने को मिला और जो लास्ट स्विंग लो था फिफ्टीन थाउजेंड एटी वन के नीचे हमें निफ्टी देखने को मिला। तो आगे क्या हो सकता है वो आज समझने की कोशिश करते हैं। निफ्टी के अगर हम इस थर्टी मिनट चार्ट को देखें तो यहाँ पे जैसा कि हमने पिछले बार दो वीडियो में देखा था, यहाँ पे वेव थ्री मान रहे हैं और यहाँ पे जो है आज हम वेव फोर ले ले तो ये जो है एक ए बी सी टाइप का मूव, तो ये हो सकता है एंडिंग डायगोनल का वेव वन और ये हो सकता है वेव टू एंडिंग डायगोनल का, राइट। तो ये एक पॉसिबिलिटी है कि यहाँ पे वेव वन और वेव टू पूरा हो चुका है और यहाँ से जो है एक हमें वेव थ्री जो कि थ्री थ्री वेव का होगा क्योंकि ये एक एंडिंग डायगोनल है, तो पॉसिबल है कि यहाँ पे हमें एक वेव थ्री जो है ऊपर की तरफ देखने को मिल सकता है जिसका इंटरनल स्ट्रक्चर हो सकता है ए बी और सी। तो इस टाइप की पॉसिबिलिटी हमें दिखाई दे रही है निफ्टी के थर्टी मिनट चार्ट में। लेकिन अगर यहाँ से जो है हमें डिक्लाइन और भी देखने को मिलता है और इसको भी ब्रेक कर देता है तो ये जो है इमीडिएट सपोर्ट रेंज है, इसके नीचे अगर ट्रेड करता है तो ही हम ओवरऑल निफ्टी में नेगेटिव होंगे, अदरवाइज ये जो है सपोर्ट रेंज है और यहाँ से फिर से निफ्टी ऊपर की तरफ जा सकता है। उस केस में हम इसको इरेगुलर करेक्शन मान लेंगे और यहाँ से वेव फाइव स्टार्ट हो सकता है। लेकिन अभी के लिए हम मान रहे हैं कि यहाँ पे वेव फोर पूरा हो चुका है और ये जो है एंडिंग डायगोनल का वेव वन है और ये वेव टू हो सकता है और यहाँ से जो है वेव थ्री ऊपर की तरफ जा सकता है। यहाँ पे निफ्टी के थर्टी मिनट चार्ट से हम ये कंक्लूड कर सकते हैं। अगर इस इस चार्ट को हम लोअर टाइम फ्रेम में देखने की कोशिश करें यहाँ पे, तो अभी तक हम देखें तो ये जो डिक्लाइन है ये हमें एक करेक्टिव डिक्लाइन नज़र आ रहा है और यहाँ से हमने इस यहाँ से जो डिक्लाइन है उसका हमने रिट्रेसमेंट निकाला तो अड़तीस परसेंट आ रहा है फिफ्टीन थाउजेंड वन सिक्सटी एट पे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल हो जाता है। अगर इसके ऊपर निफ्टी सस्टेन करता है, इसके ऊपर फिफ्टीन थाउजेंड वन सिक्सटी एट के ऊपर, तो हम मान सकते हैं कि यहाँ से जो है निफ्टी और भी ऊपर जा सकता है। हमें ये लेवल और ये लेवल आने वाले सेशंस में मिल सकते हैं। लेकिन अगर ये जो है रेजिस्टेंस बनता है, इसके ऊपर सस्टेन नहीं कर पाता है, तो यहाँ से फिर से एक लो हमें देखने को मिल सकता है। और ये जो है हम जब तक इसके ऊपर है तब तक हम मान रहे हैं कि ये वेव वन है ई डी का और ये वेव टू हो सकता है और यहाँ से हमें ऊपर की तरफ फिर से निफ्टी देखने को मिल सकता है। तो अभी के लिए हमें कंसंट्रेट करना है इस लेवल पे। अगर इसके ऊपर सस्टेन करता है तो हमें ये और ये लेवल आने वाले सेशंस में देखने को मिल सकते हैं।
बैंक निफ्टी की अगर बात करें तो कल के बैंक निफ्टी के फाइव मिनट चार्ट में हमने देखा था, ये जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे हम मान रहे थे ये जो है हमारे लिए क्लियर नहीं था। यहाँ पे एक बहुत अच्छा लर्निंग है, ये जो है क्लियर नहीं था, लेकिन मैंने कल के वीडियो में क्लियरली कहा था कि ये मुझे एक three three five flat correction लग रहा है, राइट। ये ये कॉन्फिडेंट नहीं है इस डिक्लाइन पे, लेकिन इस पैटर्न को आइडेंटिफाई हम कर सकते थे कि ये एक three three five flat correction हमें लग रहा है, तो हम मान रहे थे कि इसके नीचे तो एटलीस्ट बैंक निफ्टी जाना ही चाहिए। तो हमने क्या देखा था कल के फाइव मिनट चार्ट में, हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये जो है एक इम्पल्स है, फिर करेक्शन, और इस रेंज में हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इस रेंज में बैंक निफ्टी आएगा और वहाँ से जो है हमें शार्प डिक्लाइन देखने को मिल सकता है। और हमारा टारगेट जो है ये हम मान रहे थे कि ये हमारी टारगेट टारगेट रेंज हो सकती है। और निफ्टी ने, बैंक निफ्टी ने जो है यहाँ पे हाई लगाया thirty seven thousand one zero eight का ओपनिंग के साथ ही यहाँ पे ही ओपन हुआ और वहाँ से जो है हमें डिक्लाइन, ये हमारा मिनिमम टारगेट भी अचीव हो गया। इस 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 तरह का डिक्लाइन हमें देखने को मिला। तो यहाँ पे जो है परफेक्टली वर्क किया हमारा एनालिसिस। अब आगे क्या हो सकता है वो हम समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे अगर हम बैंक निफ्टी के थर्टी मिनट चार्ट को देखें तो यहाँ पे वन, टू और थ्री कंप्लीट हो चुके हैं। यहाँ पे हम मान रहे हैं कि ये वेव फोर पूरा हुआ है और यहाँ से जो है वेव फाइव स्टार्ट हो चुका है, राइट। तो उस वेव फाइव की अगर हम बात करें तो यहाँ पे वन, टू कंप्लीट हो चुके हैं, इसको हम वेव थ्री मान रहे हैं और ये जो है हमें एक करेक्टिव डिक्लाइन नज़र आ रहा है, राइट। तो ये हो सकता है वेव फोर और इसको ये अभी भी ओवरलैप नहीं कर रहा है, तो अभी के लिए हम इसको वेव फोर कंसिडर कर सकते हैं और यहाँ से जो है वेव फाइव फिर से ऊपर की तरफ हमें देखने को मिल सकता है। और यहाँ पे इस चार्ट में अगर हम थर्टी मिनट चार्ट की बात करें और यहाँ से हमें एक डिक्लाइन देखने को मिलता है तो ये हमारा एक इमीडिएट सपोर्ट रेंज है। इसके नीचे अगर ट्रेड करता है thirty five thousand two thirty four के नीचे तो ही हम बैंक निफ्टी में नेगेटिव हो सकते हैं, अदरवाइज हम अभी भी मान रहे हैं कि बैंक निफ्टी अभी भी ऊपर जा सकता है। इसके नीचे अगर ट्रेड करता है तो ही हमें हमारा व्यू चेंज करना होगा, राइट। तो अभी के लिए हम इस डिक्लाइन को देखने की कोशिश करें thirty seven thousand seven zero eight से जो शुरू हुआ है वहाँ से अगर हम देखने की कोशिश करें इस फाइव मिनट चार्ट में फिर से, तो यहाँ पे जो है इस पैटर्न को अगर हम आइडेंटिफाई करने की कोशिश करें तो अभी के लिए हमें एक ये ए बी सी, फिर यहाँ पे जो हमने आइडेंटिफाई किया था three three five flat correction, तो ये ए बी सी वेव, फिर एक लिंक वेव एक्स और यहाँ पे फिर से एक करेक्टिव डिक्लाइन हमें देखने को मिला है, ये ए बी सी, राइट। तो ये एक डबल जिगजैग टाइप का करेक्शन हमें अभी के लिए लग रहा है और यहाँ से जो है फिर से बैंक निफ्टी ऊपर की तरफ जा सकता है। और यहाँ पे इमीडिएट मूव की बात करें तो इसके ऊपर ये अड़तीस परसेंट है जो हमने यहाँ से निकाला है, इसके ऊपर अगर ट्रेड करता है तो हम मान सकते हैं कि यहाँ से बैंक निफ्टी ऊपर की तरफ जा सकता है और हमें ये लेवल्स देखने को मिल सकते हैं आने वाले सेशंस में। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है अड़तीस परसेंट रिट्रेसमेंट का, जैसा कि हमने निफ्टी में देखा था यहाँ पे आ रहा है thirty six thousand seven thirty five. इसके ऊपर अगर सस्टेन करता है तो हम मान लेंगे कि ये जो करेक्शन है डबल जिगजैग करेक्शन वो यहाँ पे पूरा हो चुका है और बैंक निफ्टी जो है फिर से ऊपर की तरफ जा सकता है। लेकिन अगर यहाँ पे इसके ऊपर सस्टेन नहीं करता तो यहाँ से फिर से एक बार हमें नया लो देखने को मिल सकता है। उस केस में हमें जो हमने आगे के चार्ट में देखा था, यहाँ पे ये जो है सपोर्ट रेंज है, इसके नीचे अगर ट्रेड करता है तो ही हम ओवरऑल बैंक निफ्टी में नेगेटिव हो गए, अदरवाइज यहाँ पे फिर से हमें सपोर्ट इस रेंज में देखने को मिल सकता है। तो अगर यहाँ पे डिक्लाइन और भी होता है तो यहाँ पे हमें रिवर्सल पैटर्न की पैटर्न के वेट करनी है और वहाँ से जब भी हमें रिवर्सल दिखे तो करेक्टिव डिक्लाइन में हमें बाय में ही एंट्री लेनी चाहिए। आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।